नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको आपने यूट्यूब चैनल सूपर कम्प्यूटर में कल हमने स्विच के बारे में पढ़ा था नेट्वर्किंग डिवाइस में आज हम एक और नेट्वर्किंग डिवाइस ब्रिज के बारे में पढ़ेंगे आपने ब्रीज के बारे में सुना तो होगा नॉर्मल ब्रीज के बारे में अगर देखें तो हम सडको पर देख सकते हैं कि ब्रीज बना होता है जो एक रोड को दुसरी रोड से जोड़ता है रेलवे लाइन के उपर ब्रीज बना होता है कहीं बार हमारे आ जा सके तो नेटवर्क ब्रिज में जो ब्रिज का यूज होता है वो डाटा को यहां से वहां सेंड और रेसीव करने के लिए यूज होता है ब्रिज भी एक इंटेलिजेंट डिवाइस है और इसे हम दो पोर्ट का स्विच भी कह सकते हैं, स्विच में हमने कल पढ़ा था जैसे unmanaged स्विच जो हमने पढ़ा था उसी तरह का ये दो पोर्ट का हम इसको SWिच भी कह सकते हैं, layer to device आप ये देख सकते हैं, दो पोर्ट का ब्रिज है और इस डाइगराम में आप देख सकते हैं एक तरफ यह host A, host B, और यहां पर hub या switch लगा हुआ है, एक hub भी कह सकते हो, आप switch भी कह सकते हो, और यहां पर दूसरी जगा पर किसी दूसरी building में मान लेजिए, यहां पर host C, host D, या computer, बीच में इसको bridge से जोड़ दिया गया है, ताकि यहां का इस building का data इसन के साथ असानी से share हो सके, तो bridge की definition एक बार थोड़ा जान लेते हैं, आईए, A network bridge also known as a layer-to-switch of two port, is a hardware device used to create a connection between two separate computer network, जो कि दो separate computer networks में connection create करता है, bridge inspects incoming traffic and decide whether to forward or reject it, जो bridge है, वो आने वाले data को एक बार देखता है, और फिर decide करता है कि इसको दूसरे वाली port पर जो network हमने जोड़ा है, वहाँ पर इसको forward करना है, reject करना है, वो आपको थोड़ा सा और इसको diagram बना के समझा देते हैं, reject का क्या मतलब है, मान लीजिए यह चार computer एक building में लगे हुए है, यह चार computer एक building में लगे हुए है, यहाँ पर हमने एक, इसको switch से हमने जोड़ा हुआ है, इसनि इन चारो computers को भी, और इन चारs को, चार computers को भी हमने switch से जोड़ा हुआ, आपको आपस में जोटने के लिए, अम ने बीच में एक ब्रिज लगा दिया और बृज लगा दिया और ब्रिज की दो पोट लिए जैसे एक वायर को निकालके इससे जोट लेग और फ़ी सव्ञ्वप्ल तो इस तरह से हमने यहां पर इन सभी कंप्यूटर्स को ब्रिज के तुरू आपस में जोड़ दिया अब मान लीजिए जो ये है ये कंप्यूटर नमबर एक है या ए है बी है सी है डी है और ये ई है एफ है जी है एच है तो अगर एकंप्यूटर ने यहां पर अगर अगर एकंप्यूटर ने डाटा सेंड करना है अगर यहां too यहां पर एच है है तो ए ने कुछ भी डाटा यहां मैसेज वेज़ा है एच को है कि आई पी एड्रेस को तो यहां से आने वाले data को वो पहले bridge के पास जाएगा, bridge inspect करेगा, bridge में एक table बनती है, जो कि इन सभी, पहले तो वो table खाली होती है, जब नए नए ब्रीज लगाते हैं, तो उसमे एक table बनती है, जो कि सभी computer की Mac address को जैसे जैसे वो communicate करते हैं, record करता चला जाता है, तेवल को हम इस तरह से समझ सकते हैं से port number 1 है और यह port number 2 अब मैं address है ए ने data भेजा h को तो सबसे पहले तो जो bridge है वो एक बार सबको message या data broadcast कर देगा मान लेजिए ए ने data भेजा h को तो एक बार तो यह सबको प्रूड काश कर देगा, इसको भी भेज़ देगा, इसको भी, इसको भी, इसको भी, फिर जब इसका IP address मैच होगा, ए ने इस IP address को भीज़ा, वो bridge से मैच हो गया, कि वो H का है, तो H से IP address मैच होने के बाद, वो इसके अंदर सेव कर लेगा, कि ये MAC address जो कि hardware address भी इसको बोलते हैं, वो इस H नंबर पे है, दूसरे नंबर पे है, तो इसके अंदर वो सेव हो जागा, तो अगली बार से जब भी A device H को डाटा भेज़ेगा, तो वो सबको ब्रोड कास्ट नहीं करेगा, एक बार तो bridge ब्रोड कास्ट करता है, उसके बाद दू द बात करते हैं, reject की, यहाँ पर हम समझा रहे थे, bridge inspects in coming traffic and decide whether to forward or reject it, forward तो वो कर देगा, अगर दूसरी जगा पर computer लगा हो है, reject किस case में करता है, अब अगर मान लीजिए, यहाँ पर A ने data भेजा, B को, या फिर D को मान लीजिए, A ने data भेजा, D को, तो डाटा एक बार फिर से bridge के पास जाएगा, bridge फिर से इसको एक बार broadcast करेगा, जानने के लिए, कि यह actual में भेजा किसको गया है, फिर से वही IP address के थ्रू, इसका MAC address इसकी table में record हो जाएगा, कि A ने data भेजा है, D को, इसको port नंबर एक पर ही मैं लिख रहा हूँ, क्योंकि A और D, A और D, जो computer है, व bridge की एक पर connect है, तो इसकी table में save हो जाएगा, कि जो computer D है, वो भी port नंबर एक पर connect है, तो वो reject कि, in future, जैसे ही computer नंबर एक, D पर data भेज़ेगा, तो वो इसको आगे नहीं जाने देगा, मतलब E, F, G, H के पास वो जाएगा, इस वाले network में नहीं जाएगा, वो direct यहें के यह नहीं भेज देगा, तो इस से क्या होगा, इस network की speed, जितने भी यहाँ पर computer है, वो जादा बनी रहेगी, क्योंकि यहाँ का data अगर भेज़े जाए रहे तो यहीं पर रहेगा, आगे जाए तो इसको आगे भी यह जाने देगा, bridge inspects incoming traffic and decides whether to forward or reject it, check source and destination MAC address, बोथ networks usually use the same protocol, यह दोनों ही जो network हैं, वो same protocol पर जुड़े होते हैं, तो दोस्तो ब्रिज का यही काम था, यह जैसा कि आपको बताया, एक layer 2 device है, इसको हम एक तरह का layer 2 switch भी कह सकते हैं, एक unmanaged switch, thank you,